नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel studywithsantosh में। हम आपके लिए लेकर आए हैं Haryana police practice set number 24। इससे पहले हम 23 Practice Set कर चुके हैं। इसमें हर Practice Set में हमने 25 क्वेश्चन डिस्कस किए हैं और उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी डिस्कस किए हैं। अभी तक अगर आपने वो वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो लिंक इन द डिस्क्रिप्शन, जाइए और चेकआउट कीजिए। चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। हरियाणा स्कूल शिक्षण बोर्ड की स्थापना सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई तथा उन्नीस सौ इक्यासी में इसे स्थानांतरित किया गया। तो ये बोल रहा है कि उन्नीस सौ उनहत्तर में जब हरियाणा शिक्षा बोर्ड बना था तो वो कहीं और बना था और उसके बाद उन्नीस सौ इक्यासी में इसे स्थानांतरित कर दिया गया था। वो कहाँ किया गया था? तो पहले हम डिस्कस करेंगे कि उन्नीस सौ उनहत्तर में कहाँ पर बना था ये। तो ये बना था चंडीगढ़ में। और उसके बाद उन्नीस सौ इक्यासी में इसे कहाँ पर स्थानांतरित किया गया था? तो वो किया गया था भिवानी में। और वर्तमान में हरियाणा स्कूल शिक्षा बोर्ड कहाँ पर स्थित है हमारा? भिवानी में। भिवानी में कब से है ये? उन्नीस सौ इक्यासी से। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो आपको ये बताना कि इनमें से कौन सा कथन सही है। दो ही कथन है आपके पास और इनमें से एक सही है, दोनों सही है, कोई सही नहीं है, या फिर बी सही है। तो पहला जो दे रखा है उसमें दे रखा है कि हरियाणा चौहत्तर डिग्री अट्ठाईस सेकंड से सतहत्तर डिग्री छत्तीस सेकंड अक्षांश पर स्थित है। और जो दूसरा हमारा दे रखा है वो शिवालिक हरियाणा के दक्षिणी हिस्से में आती है। तो शिवालिक की जो पहाड़ियाँ हैं वो हरियाणा के उत्तर पूर्वी भाग में आती हैं, दक्षिणी हिस्से में नहीं आती। दक्षिणी हिस्से में हमारी अरावली पर्वत श्रृंखला आती है, तो इसका ये तो गलत हो गया। हरियाणा चौहत्तर डिग्री अट्ठाईस सेकंड से सतहत्तर डिग्री छत्तीस अक्षांश पर स्थित है, तो ये इसका करेक्ट रहेगा। तो इसका सही आंसर होगा ए। अगला क्वेश्चन लेंगे। नियम एक सौ चौंतीस ए के संबंध में क्या सही है? नियम एक सौ चौंतीस एक नियम है जो हरियाणा में लागू किया गया था। यह गरीब छात्रों की स्कूल फीस से संबंधित है। इसे राज्य उच्च न्यायालय ने वैध ठहराया है। तो ये दोनों कथन सही रहेंगे क्योंकि ये गरीबों की जो स्कूल फीस है उससे संबंधित एक मामला है। इसमें प्राइवेट स्कूलों में भी बच्चों की फ़ीस नहीं लगती, गरीब बच्चों की, और सरकारी स्कूलों में भी नहीं लगती और प्राइवेट में भी नहीं लगती। ये कुछ परसेंट सीटें हैं जो रिजर्व हैं, जो नियम एक सौ चौंतीस ए के संबंध में स्थापित की गई हैं। तो इसमें ए और बी दोनों सही होंगे, यानी कि सी आंसर इसका करेक्ट आंसर रहेगा।
तो एक बहुत अच्छी पहल है सरकार की गरीबों के कल्याण के लिए। हरियाणा राज्य में किस वर्ष डॉक्टर अंबेडकर मेधावी छात्र योजना आरंभ की गई? तो ये कब की गई थी भाई? ये की गई थी 2005-6 में। कौन सी योजना? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर मेधावी छात्र योजना। इसके अंतर्गत छात्रों को छात्रवृत्ति दी जाती है, वजीफा दिया जाता है, स्काई फंड दिया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा राज्य की स्थापना निम्न में से किसी सिफारिश पर की गई है, यानी कि किस की सिफारिश पर की गई है? तो हरियाणा राज्य की जब स्थापना हुई थी एक नवंबर, कब हुई थी? एक नवंबर छियासठ को। तो किस किस सिफारिश पर हुई थी ये? सरदार हुकुम सिंह की सिफारिश पर। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा राज्य सरकार ने राज्य वन नीति का स्वरूप तैयार किया गया, तो कब तैयार किया था? हरियाणा राज्य सरकार ने राज्य वन नीति यानी कि राज्य वन नीति कब लागू की गई ये बता दीजिए, सीधा सीधा पूछ रखे हैं। 2006 में। 2006 में राज्य वन नीति का स्वरूप तैयार किया गया था भाई। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। जनगणना 2011 के अनुसार हरियाणा में साक्षरता का प्रतिशत क्या है? तो साक्षरता जो दर है हमारी वो कितने परसेंट रही 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा की? तो ये भाई 75.60, लगभग साढ़े पिचहत्तर प्रतिशत जो लोग हैं वो हरियाणा में पढ़े लिखे हैं। अगला क्वेश्चन लेंगे, साथ साथ कमेंट करें भाई कि आपने इसका क्या आंसर किया और मैंने इसका क्या दिया है। सूरसागर लिखी गई, तो सूरसागर जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? ये हमारे सूरदास जी हैं। सूरदास का संबंध है सीही गांव से। सीही गांव हमारा कहाँ पर है? फरीदाबाद में। कहाँ पर है? फरीदाबाद में। याद रखिएगा, मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। अब एक और क्वेश्चन, आजकल एचएसएससी जो पूछ रही है वही पैटर्न पर हम चल रहे हैं। निम्न में से कौन से या कौन सा कथन सत्य है? पहला है हमारा हरियाणा की क्रूड जन्म दर 21.3 है। दूसरा है हरियाणा की क्रूड मृत्यु दर 6.3 है। तो इसमें ए भी सही है और बी भी सही है, इसका सही आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे।
जनगणना 2011 के अनुसार हरियाणा में निम्न जिलों में से किसकी जनसंख्या में 10 की वृद्धि दर उच्चतम है? यानी कि 2011 की जनगणना के अनुसार 10 की वृद्धि दर है वो सर्वाधिक किस जिले की रही है हरियाणा में? तो वो गुरुग्राम की रही है भाई। सबसे ज़्यादा जो जनसंख्या बढ़ी है लास्ट के 10 सालों में 2011 की जनगणना के अनुसार, यानी कि 2001 से लेकर 2011 तक, तो हमारा गुरुग्राम की रही है। और कितने प्रतिशत रही है? ये 73.9% के लगभग, यानी कि चौहत्तर परसेंट के लगभग आप मान सकते हो जनसंख्या वृद्धि दर रही है। और सबसे कम जो रही है वो हमारी झज्जर की रही है। किसकी रही है? झज्जर की। वो कितनी रही है? वो लगभग आठ परसेंट के लगभग रही है, आठ पॉइंट समथिंग। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। राव तुलाराम का जन्म हरियाणा के किस जिले में हुआ था? तो मैंने बोला था राव जहाँ पर भी मिले आपको, यानी कि वो अहिरवाल का जिक्र कर रहा है। तो राव तुलाराम का जन्म कहाँ पर हुआ था हमारा? रेवाड़ी में हुआ था भाई। कहाँ पर हुआ था? रेवाड़ी में। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। मई 2015 को अपनी खेल नीति में किस खेल को हरियाणा सरकार ने शामिल किया? तो 2015 में हरियाणा ने नई खेल नीति लागू की थी भाई, तो उसमें एक नया खेल जोड़ा गया था, वो था हमारा डिफलिम्पिक्स। कौन सा था? डिफलिम्पिक्स नामक खेल को जोड़ा गया था। अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा के किस शहर में एशिया की दूसरी सबसे बड़ी रिफाइनरी स्थित है? यानी कि तेल रिफाइनरी है भाई, ऑयल रिफाइनरी है, वो हमारी पानीपत में स्थित है। ये एशिया की दूसरी सबसे बड़ी रिफाइनरी है भाई। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा के दो अग्रणीय आर्थिक और औद्योगिक शहर कौन से हैं जिनमें प्रदेश के अधिकतर उद्योग स्थापित हैं? तो उद्योग की दृष्टि से हरियाणा में इतना ज़्यादा विकास नहीं हुआ है भाई, फिर भी हमारे दो जो औद्योगिक नगर हैं, जो सबसे बड़े औद्योगिक नगर हैं, वो जो हमारे हैं वो है गुरुग्राम और फरीदाबाद। ये दो ऐसे हमारे नगर हैं जिनमें औद्योगिक विकास हुआ है और इसका कारण है कि दिल्ली के नज़दीक हैं, इस कारण से इनमें ज़्यादा विकास हुआ है। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा का कौन सा शहर देश का पहला शहर बन गया जहां प्रत्येक रविवार को राहगिरी दिवस मनाया जाता है? इस दिन पैदल चलकर, जॉगिंग करके, दौड़कर, साइकिलिंग पर चलकर, स्केटिंग आदि द्वारा रोड बंद किया जाता है। तो इस प्रकार का ये जो त्यौहार मनाया जाता है, ऐसा करने वाला जो हमारा हरियाणा का शहर है वो देश का पहला शहर हो गया है। वो कौन सा है? गुरुग्राम। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा।
कुरुक्षेत्र में स्थित स्थानेश्वर महादेव मंदिर मुख्य रूप से किस भगवान को समर्पित है? तो ये हमारे भगवान शिव को समर्पित मंदिर है। कौन सा मंदिर है? स्थानेश्वर महादेव मंदिर। कहाँ पर स्थित है? कुरुक्षेत्र में। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। हरियाणा के पश्चिमी भाग में कौन सा प्रसिद्ध नृत्य किया जाता है जिसमें केवल लड़कियां ही भाग लेती हैं, यानी कि सिर्फ लेडीज भाग लेती हैं, वो कौन सा नृत्य है? पश्चिमी भाग यानी कि राजस्थान से जो छठा इलाका हमारा है, राजस्थान से छठा इलाका है, वहाँ पर किया जाता है। ये घूमर नृत्य है भाई, राजस्थान का नृत्य है वैसे ही, लेकिन पश्चिमी हरियाणा में भी ये किया जाता है। खालिस्तान के उत्थान में हरियाणा प्रदेश मुख्य भागीदार था। तो हरित क्रांति में हरियाणा ने बहुत बड़ा योगदान दिया था, क्योंकि हरित क्रांति के दौरान जो गेहूं की फसल थी उसमें बहुत ज़्यादा सुधार हुआ था और गेहूं में हरियाणा बहुत बड़ा योगदान देता है, अपनी आवश्यकता से बहुत ज़्यादा अनाज पैदा करता है, अपनी ज़रूरतों से ज़्यादा अनाज पैदा करता है हरियाणा। तो हरित क्रांति में बहुत बड़ा योगदान दिया था। अगला क्वेश्चन लेंगे। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा हरियाणा के कितने स्मारकों को संरक्षित किया गया है? यानी कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने हरियाणा के तेईस शहरों को संरक्षित किया है। संरक्षित करने का मतलब क्या है कि इसमें सुरक्षा प्रदान की जाएगी और यहाँ पर विदेशी पर्यटकों को और हमारे देश के विभिन्न राज्यों के पर्यटकों को प्रोत्साहित किया जाएगा कि वो यहाँ पर आएँ और इन स्मारकों को देखें, इनका भ्रमण करें, जिससे हरियाणा की आर्थिक स्थिति में भी सुधार होगा। अगला क्वेश्चन लेंगे। कैथल के निकट मुख्य राजमार्ग है। तो कैथल के नज़दीक जो राजमार्ग है, नेशनल हाईवे है, वो नेशनल हाईवे नंबर 65 है। चलिए अगला क्वेश्चन लेंगे। कुरुक्षेत्र के किस वृक्ष के नीचे भगवान श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को गीता का उपदेश दिया गया? आदेश के स्थान पर उपदेश आएगा भाई। एच एस एस सी ऐसी मिस्टेक कर देती है टाइपिंग में। तो वो जो वृक्ष था वो वट वृक्ष था, अर्थात बरगद का पेड़। अगला क्वेश्चन लेंगे। निम्न में से कौन सी हरियाणा की द्वितीय भाषा है? तमिल, तेलुगु, मराठी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पहले जो हमारी द्वितीय भाषा होती थी वो तमिल होती थी, लेकिन 2010 में हटा दी गई है। तो अब हमारी द्वितीय भाषा जो है वो पंजाबी है। तो इसका राइट आंसर होगा डी, कोई नहीं।
हरियाणा के किस गांव में खुदाई के दौरान हड़प्पा एवं पूर्व हड़प्पा संस्कृति के प्रमाण मिले हैं? यानी कि हड़प्पा सभ्यता और उससे पहले की संस्कृति के प्रमाण कहाँ पर मिले हैं? मित्ताथल में। मित्ताथल कहाँ पर है? भिवानी में। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। हरियाणा के कौन से जिले में छोटी छोटी पहाड़ियाँ हैं जो अरावली पर्वत श्रृंखलाओं का भाग हैं? तो ये हमारे महेंद्रगढ़ में है भाई। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था हमारा। अब आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन लेंगे। नवनिर्मित राज्य हरियाणा में सिरसा जिले का संपूर्ण क्षेत्रफल कब शामिल किया गया? तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। हरियाणा जब बना तभी ये क्षेत्र भी हरियाणा में शामिल किया गया था। तो एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को किया गया था। तो आज की क्लास में इतना ही। कल के जो क्लास में अच्छा परफॉर्मेंस दिया था पूजा धारीवाल जी, प्रवीण कुमार जी, रवि कुमार जी और रवि यादव जी, इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था। और जो आज की वीडियो में जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन सही करेगा उसका नाम अगली वीडियो में लिया जाएगा। तो तब तक तैयारी करते रहिए, एग्जाम बहुत जल्द होने वाले हैं। धन्यवाद दोस्तों, भगवान करे आपका दिन शुभ हो। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल studywithsantosh को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।